Hello friends, welcome back to my channel again. जैसा कि आपको पता है, हम दिसंबर 2019 का क्वेश्चन पेपर डिस्कस कर रहे थे, जिसमें से हमने स्टैटिस्टिक्स के कल कुछ क्वेश्चन डिस्कस किए थे, ठीक है। कुछ क्वेश्चन और रहते हैं स्टैटिस्टिक्स के, उसके उसको उन क्वेश्चन को आज हम एक्सप्लेनेशन के साथ डिस्कस करेंगे, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब है वो जरूर कर देना। Okay, let's we start. First question आता है कि इनमें से कौन सी स्टेटमेंट है वो ट्रू है, ठीक है। इनमें से ये, ये, ये क्वेश्चन अभी आया था एग्जाम में, तो इसमें पूछा है कि इसमें से कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट में कह रहा है कि the sum of deviation from mean ignoring algebraic sign is greater than the sum of deviation from median. अगर हम डेविएशन मीन से लेते हैं एल्जेब्रिक साइन को इग्नोर करके, तो क्या हमेशा वो मीडियन से जो हम लेते हैं डेविएशन उससे हमेशा ज़्यादा आता है? देखो, इसको हम एक क्वेश्चन से प्रूव करेंगे, ये स्टेटमेंट राइट है। कैसे? यहाँ पर इसने बोला कि sum of deviation from mean ignoring algebraic sign is greater than the sum of deviation from median ignoring algebraic sign. पहली जो है हमने मीडियन से लिया हुआ है, देखो यहाँ पर सीरियल नंबर है 9 तक दे रखा है, ठीक है। ये वेजेस दे रखी है, ठीक है। आप कुछ भी एज्यूम करके एग्जाम्पल फ्रेम करके देख सकते हो। तो यहाँ पर वेजेस है 40, 42, 45 है, ये गिवन डाटा है, ठीक है। अब यहाँ पर हमने मीडियन निकाल लिया। अब देखो यहाँ पर 9 तक है तो हमने मीडियन निकाल लिया N plus one upon two, तो nine plus one upon two, ten upon two, तो हमारा आ गया फिफ्थ आइटम, यानी मीडियन हमारा आ गया 50, ठीक है। अब यहाँ पर एल्जेब्रिक साइन को इग्नोर करना है, तो 40 माइनस फिफ्टी माइनस का 10 आता है, लेकिन हमने 10 लिया क्योंकि हमें जो साइन है उनको कंसिडर नहीं करना है। तो हमने देखा अगर हमने मीडियन से लिया, अगर हमने डेविएशन मीडियन से लेते हैं तो हमारा जो सम ऑफ डेविएशन है वो कितना आता है, 43 आता है। और दूसरे केस में हमने मीन से लिया, तो इस केस में देखो हमने मीन निकाला तो सिग्मा एक्स अपॉन एन, तो 441 अपॉन नाइन हमारा जो मीन आ गया वो कितना आ गया, 49, ठीक है। अब 40 माइनस 49 माइनस का 9 आता, लेकिन हमें जो है जो साइन है उनको क्या करना है, कंसिडर करना ही नहीं है, उनको इग्नोर करना है। तो उस केस के अंदर हमारा जो मीन आया, sum of deviation of mean आया, वो कितना आया, 44। तो यानी ये बात प्रूव होगी कि अगर हम जो साइन को इग्नोर करते हैं तो हमेशा जो डेविएशन मीन से लेते हैं वो हमेशा मीडियन से जो डेविएशन लेते हैं उससे हमेशा ज़्यादा आता है। देखो अगर हमने यहाँ पर डेविएशन मीन से लिया है तो हमारा कितना आया, 44, ठीक है, और मीडियन से लिया है तो 43 आया। तो यानी क्या होगा कि जो डेविएशन अगर हम मीन से लेते हैं तो वो हमेशा मीडियन से जो लेते हैं उससे ज़्यादा होता है, ठीक है, अगर प्लस माइनस साइन को इग्नोर करते हैं तो। तो यानी फर्स्ट स्टेटमेंट तो हमारी बिल्कुल राइट है।
सेकंड स्टेटमेंट कहती है standard deviation is independent of change of origin and change of scale. Firstly हम पढ़ते हैं मतलब मतलब चेंज ऑफ ओरिजिन और चेंज ऑफ स्केल क्या होता है। चेंज ऑफ ओरिजिन का मतलब क्या होता है कि अगर हम प्लस माइनस करते हैं, ठीक है, और चेंज ऑफ स्केल का मतलब होता है अगर हम मल्टीप्लाई या डिवाइड करते हैं, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है कि standard deviation is independent change of origin and change of scale, ठीक है। Standard deviation independent of origin तो होता है, लेकिन affect of change of scale, यानी अगर इसमें प्लस माइनस करते हैं ना तो तो कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ता, लेकिन अगर हम इसमें मल्टीप्लाई या डिवाइड करते हैं ना तो इसके ऊपर इम्पैक्ट पड़ता है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। Standard deviation is independent of change of origin, यहाँ तक तो सही है, लेकिन but, but affect of scale, ठीक है, but affect change of scale, ठीक है, क्योंकि इस, इसका अगर स्केल से इसका इस पर इम्पैक्ट पड़ता है, तो ये वाली स्टेटमेंट आपकी क्या हो गई, रॉन्ग हो गई, ठीक है। Independent of change of origin होता है but not change of scale, ठीक है, but affect change of scale, जो अगर मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे तो इस पर इसका इम्पैक्ट पड़ेगा। इसके बाद एक ये आता है कि in a symmetrical distribution mean deviation equal to the four by five of standard deviation. देखो सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन के केस में, ठीक है, इसने बोला जो मीन डेविएशन होता है ना, सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन के केस में जो मीन डेविएशन होता है वो फोर बाय फाइव होता है स्टैंडर्ड डेविएशन के, हाँ ये होता है four by five standard deviation के, ठीक है, ये स्टेटमेंट राइट है, ठीक है। तो मीन डेविएशन तो कितना होता है four by five standard deviation के, और अगर आपसे क्वेश्चन में पूछ ले स्टैंडर्ड डेविएशन कितना होगा तो स्टैंडर्ड डेविएशन कितना हो जाएगा, फाइव बाय फोर हो जाएगा, किसके, मीन डेविएशन के, ठीक है, तो इसका उल्टा हो जाएगा। तो ये वाली स्टेटमेंट आपकी राइट है कि सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन के केस में हमने पहले भी जो स्टैटिस्टिक्स की क्वेश्चन सीरीज चल रही है उसके अंदर पहले भी हम ये डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन उसमें ये दे रखा था कि एसिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन के केस के अंदर क्या स्टैंडर्ड डेविएशन है वो 1.25 होता है मीन डेविएशन के, ठीक है, ले, लेकिन वो एसिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन के केस में नहीं होता, सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन के केस में होता है, जैसे कि इसमें दे रखा है, ठीक है। तो सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन के केस में तो जो मीन डेविएशन होता है वो फोर बाय फाइव होता है स्टैंडर्ड डेविएशन के, लेकिन एसिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन के केस में नहीं होता। वो स्टेटमेंट थोड़ी डिफर थी, ठीक है, जो हमने पहले क्वेश्चन डिस्कस किए थे स्टेट्स के। इसके बाद नेक्स्ट कहता है कि in a symmetrical and bell shape distribution quartile deviation one by three of standard deviation नहीं, सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन के केस में क्वार्टाइल डेविएशन वन बाय थ्री नहीं होता स्टैंडर्ड डेविएशन के। सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन के केस में जो क्वार्टाइल डेविएशन होता है वो टू बाय थ्री होता है स्टैंडर्ड डेविएशन के, इसलिए ये स्टेटमेंट आपकी रॉन्ग हो गई और ये वाली स्टेटमेंट भी आपकी रॉन्ग हो गई। तो आपकी कौन सी सही होगी, फर्स्ट एंड थर्ड, ठीक है। तो आपकी कौन सी स्टेटमेंट सही होगी, फर्स्ट एंड थर्ड, यानी ए एंड सी है वो इसका क्या हो गया, आंसर हो गया, ठीक है। इसको तो हमने क्वेश्चन से, क्वेश्चन से प्रूफ कर दिया। सेकंड हमने पढ़ी थी कि जो स्टैंडर्ड डेविएशन होता है इस पर जो प्लस या माइनस का तो इम्पैक्ट नहीं पड़ता, लेकिन चेंज ऑफ स्केल, लेकिन स्केल से ही इम्पैक्ट होता है, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन इस बार एग्जाम में पूछा गया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें फिर यही पूछा है कि which of the following statements are true, ठीक है। इसमें से कौन सी स्टेटमेंट है वो ट्रू है, ठीक है। इनमें से कौन सी स्टेटमेंट है वो क्या है, ट्रू है, ठीक है। पहली स्टेटमेंट पढ़ते हैं, स्क्यूनेस स्टडी द फ्लैटनेस और पिकेडनेस ऑफ द डिस्ट्रीब्यूशन। नहीं, स्क्यूनेस इसकी स्टडी नहीं करता, कार्टोसिस करता है, ठीक है। कार्टोसिस में पढ़ते हैं डिग्री ऑफ फ्लैटनेस और पिकेडनेस, ठीक है। कार्टोसिस के अंदर हम ऐसे बनाते हैं ना, ये तो प्लेटोकर्टिक होता है, ये मेसोकर्टिक होता है, ये लेप्टोकर्टिक होता है, ठीक है। तो ये जो स्टडी करता है वो कौन करता है, कार्टोसिस, कार्टोसिस के अंदर हम करते हैं, ना कि स्क्यूनेस के अंदर करते हैं। स्क्यूनेस तो हमें ये बताता है लैक ऑफ सिमेट्री, कि वो कितना सिमेट्रिकल है, पॉजिटिवली स्क्यूड कितना है, नेगेटिवली स्क्यूड कितना है, ठीक है। ये बताता है हमें स्क्यूनेस है, ना कि ना कि फ्लैटनेस कितनी है या पिकेडनेस कितनी है, ये हमें बताता है कार्टोसिस, ठीक है। ओके, फिर नेक्स्ट इसने स्टेटमेंट बोली है कि एक positively skewed distribution curve is stretch more to the right than left है। देखो इसने बोला है कि जो पॉजिटिवली स्क्यूड डिस्ट्रीब्यूशन होता है क्या वो राइट राइट साइड में ज्यादा स्क्यू होता है? यस, देखो ये आपका पॉजिटिवली स्क्यूड डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है। पॉजिटिवली स्क्यूड डिस्ट्रीब्यूशन के केस में आप देख लो ये किसकी ज्यादा, किसकी साइड ज्यादा शिफ्ट है, ये ये राइट साइड ज्यादा है, देखो राइट साइड में ज्यादा शिफ्ट है ये, ठीक है। तो ये वाली स्टेटमेंट आपकी क्या हो गई, राइट हो गई, ठीक है। ये वाली स्टेटमेंट आपकी क्या होगी, राइट होगी, कि पॉजिटिवली स्क्यूड डिस्ट्रीब्यूशन के केस में जो कर्व होता है वो राइट साइड ज्यादा होता है, ठीक है, देन दी लेफ्ट है। और नेगेटिव, नेगेटिव डिस्ट्रीब्यूशन के केस में किस साइड होगा, लेफ्ट साइड होगा, ठीक है। और सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन के केस में तो क्या होगा, मीन मीडियन मोड है वो बराबर ही होते हैं, ठीक है, वो सेंट्रल के अंदर होगा। फिर फिर कहता है कि ये वाली स्टेटमेंट रॉन्ग होगी, सेकंड राइट होगी। उसके बाद कहता है कि on the basis of empirical relationship between mean mode and median for the moderately asymmetrical distribution, Karl Pearson coefficient can be measured 3 mean minus median divide by standard deviation. क्या ऐसे होता है? इसने पूछा है कि जब हम कार्ल पियर्सन के अंदर कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन निकालते हैं तो उसके अंदर हम स्क्यूनेस को ऐसे मेजर कर सकते हैं, 3, ब्रैकेट में mean minus median divide by standard deviation. Yes, देखो ये देखो कार्ल पियर्सन मेथड है, इसके अंदर देखो कोफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस कैसे निकाल रहे हैं, 3 bracket mean minus median divide by standard deviation, यानी ये वाली स्टेटमेंट भी आपकी क्या हो गई, राइट हो गई, ठीक है, ये वाली स्टेटमेंट भी आपकी राइट हो गई। उसके बाद इसने कहा है कि if mean less than mode the distribution is positively skewed. अगर मीन है वो मोड से कम है तो क्या वो डिस्ट्रीब्यूशन पॉजिटिवली है? नहीं, ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। देखो अगर mean greater than median greter than mode है तो वो पॉजिटिवली स्क्यूड है, अगर mean less than median less than mode है तो वो क्या है, नेगेटिवली स्क्यूड है, यानी ये स्टेटमेंट क्या है, रॉन्ग है, ठीक है। ये पॉजिटिवली नहीं होगा, ये क्या होगा, नेगेटिवली स्क्यूड होगा अगर मीन लेस देन मोड है तो, ठीक है। अगर mean greater than median greter than mode है तो वो पॉजिटिवली होगा, अगर mean less than median less than mode है तो उस केस में क्या होगा, वो नेगेटिवली होगा, ठीक है। तो इस स्टेटमेंट में से कौन सी सही है? फर्स्ट है वो गलत हो गया क्योंकि कार्टोसिस स्टडी करता है फ्लैटनेस और पिकेटनेस की, ना कि स्क्यूनेस है। सेकंड इसने बोला कि positively skewed distribution curve more to the right side. Yes, हमने देखा था कि जो पॉजिटिवली स्क्यूड है वो क्या होता है, राइट साइड, और जो नेगेटिवली स्क्यूड होता है वो क्या होता है, लेफ्ट साइड में होता है, ठीक है। तो ये वाले स्टेटमेंट राइट है। On the basis of empirical relationship, ये हमने एक जो अभी हमने देखा था उसके से हमने प्रूफ कर दिया कि हाँ कार्ल पियर्सन ने, कार्ल पियर्सन के जो फॉर्मूले के अंदर जब हम कोफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस निकालते हैं तो उसका फॉर्मूला यही होता है, 3 mean minus median divide by standard deviation. उसके बाद इसने बोला कि if mean less than mode है तो क्या जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो पॉजिटिवली स्क्यूड है? नहीं, वो नेगेटिवली स्क्यूड है। अगर mean greater than median greter than mode है तो वो पॉजिटिवली स्क्यूड है, ठीक है। और अगर mean less than median less than mode है तो वो क्या है आपका, नेगेटिवली स्क्यूड है। तो ये वाली स्टेटमेंट आपकी क्या है, रॉन्ग है, ये वाले भी रॉन्ग है। आपकी कौन सी सही है, बी एंड सी, ठीक है। तो बी एंड सी इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन भी इस बार जो एग्जाम हुआ तो उसमें पूछा गया था। इसके बाद इसने बोला है कि इसमें से कौन सी स्टेटमेंट है ना वो फॉल्स है, ठीक है। Which of the following statement are false है। तो जो ये स्टेटमेंट दे रखी है इनमें से कौन सी स्टेटमेंट है वो फॉल्स है। फर्स्ट इसने बोला है कि the value of correlation coefficient is 1 the two regression line coincide, ठीक है, कॉइनकाइड मतलब अगर दो रिग्रेशन लाइन आइडेंटिकल है तो उस केस में वैल्यू ऑफ कोरिलेशन कोफिशिएंट की वैल्यू 1 होती है, यस, ठीक है। या तो आप, आपको पता है जो जैसे रिग्रेशन।
होता है उसके अंदर जो साइन होता है वो हमेशा सेम होता है, या तो दोनों पॉजिटिव होते हैं या दोनों नेगेटिव होते हैं। ऐसा कभी भी नहीं होता कि एक पॉजिटिव हो एक नेगेटिव हो, या तो दोनों पॉजिटिव होंगे या दोनों नेगेटिव होंगे। तो इसने यही बोला कि जब कोरिलेशन कोफिशिएंट वन होता है तो टू रिग्रेशन लाइन कॉन्काइड, तो दोनों रिग्रेशन लाइन क्या होता है, आइडेंटिकल होती है, ठीक है, मतलब सेम होती है, ठीक है। तो ये वाली जो स्टेटमेंट है आपकी क्या है, राइट है। इसने बोला इनमें से कौन सी गलत है, इसमें से हमने गलत चूज करनी है, कौन सी फॉल्स है, ठीक है, कौन सी फॉल्स है ये चूज करना है हमने। उसके बाद इसने बोला the regression coefficient are independent of change of origin and change of scale. नहीं, रिग्रेशन कोफिशिएंट में भी वही होता है जैसे स्टैंडर्ड डेविएशन के केस में होता है, ठीक है, कि ये इंडिपेंडेंट ऑफ ओरिजिन तो होता है लेकिन affect change of scale. Correlation के केस में होता है, कोरिलेशन के केस में क्या होता है, independent of change of origin and change of scale, ठीक है। कोरिलेशन कोफिशिएंट के केस में जो चेंज ऑफ ओरिजिन से भी इंडिपेंडेंट होता है और चेंज ऑफ स्केल से भी इंडिपेंडेंट होता है, ठीक है। तो ये वाली स्टेटमेंट ही वैसे तो हमारी रॉन्ग है, क्योंकि रिग्रेशन कोफिशिएंट के केस में क्या होता है, इंडिपेंडेंट ऑफ ओरिजिन तो होता है, मतलब प्लस या माइनस करने से तो इम्पैक्ट नहीं पड़ता, लेकिन मल्टीप्लाई या डिवाइड अगर हम करते हैं तो उसका इम्पैक्ट पड़ता है, ठीक है, किसमें, रिग्रेशन कोफिशिएंट के केस में। और कोरिलेशन कोफिशिएंट के केस में क्या होता है, दोनों से इंडिपेंडेंट होता है, independent, independent change of origin and independent change of scale, ठीक है। उसके बाद the sign of the regression coefficient are always the same. इसको हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि जो रिग्रेशन कोफिशिएंट है ना उसके साइन हमेशा सेम होता है, या तो दोनों पॉजिटिव होंगे या दोनों नेगेटिव होंगे, ऐसा कभी नहीं होता कि एक पॉजिटिव हो और दूसरा नेगेटिव हो, ठीक है। तो sign of regression coefficient are always the same, ये वाली स्टेटमेंट भी हमारी सही है। वैसे इसमें से हमने यही बतानी थी कि कौन सी रॉन्ग है, तो वो हमें मिल चुकी है। उसके बाद और पढ़ लेते हैं कि square of coefficient of correlation is called the coefficient of determination. Yes, देखो जो कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन है उसको हम आर से डिनोट करते हैं, ठीक है, और जब आर स्क्वायर कर ले देते हैं, इसने बोला स्क्वायर ऑफ कोफिशिएंट कोरिलेशन, यानी जब हम इसका स्क्वायर कर देते हैं तो ये किसके बराबर होता है, ये बराबर होता है कोफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन के, ठीक है। आर स्क्वायर को क्या बोलते हैं हम, कोफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन, और आर क्या होता है, कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन। तो इसने यही बोला कि the square of the coefficient of correlation is called coefficient of determination, कि जब हम कोरिलेशन कोफिशिएंट का स्क्वायर कर देते हैं तो क्या, तो क्या उसको हम कोफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन बोलते हैं, यस, ठीक है। तो इसमें से हमारी कौन सी स्टेटमेंट रॉन्ग हो गई, ये वाली रॉन्ग हो गई, क्योंकि regression coefficient independent change of origin तो होता है but affect change of scale, लेकिन स्केल से इम्पैक्ट वो होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है प्रोडक्शन फंक्शन। इसमें से ये बताना है कि जैसे ये फॉर्मूला दिया हुआ है ना, तो ये किसका दिया हुआ है? Constant elasticity substitution function, variable elasticity, elasticity substitution function, Leontief type function, Cobb Douglas function, ठीक है। कांस्टेंट इलास्टिसिटी सब्स्टिट्यूशन फंक्शन का है या वेरिएबल इलास्टिसिटी सब्स्टिट्यूशन फंक्शन का है या लियोन्टिफ टाइप फंक्शन का है या कोब डगलस फंक्शन का है। तो जो ये फॉर्मूला किसका है? कांस्टेंट इलास्टिसिटी सब्स्टिट्यूशन फंक्शन का है, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन भी इस बार पेपर में आया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि at the stage, at the stage data analyze, at the stage data analyze in which quantitative techniques have been used by the researchers, evidence warrant the rejection of null hypothesis, which of the following decision of researcher deemed appropriate है। यानी at the stage of data analyze in which quantitative technique, अगर रिसर्चर है वो क्या कर रहा है, नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर रहा है, ठीक है। अगर रिसर्चर है वो क्या कर रहा है, नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर रहा है, तो इसमें से पूछ रहा है कि फिर उसके लिए कौन सा डिसीजन अप्रोप्रिएट होगा। अगर वो नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर रहा है तो फिर वो क्या करेगा? अगर नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर रहा है तो इसका मतलब वो क्या करेगा, अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर लेगा, ठीक है। इसमें बोला है कि अगर रिसर्चर है, क्वांटिटेटिव टेक्निक्स के अंदर रिसर्चर है, वो ये पाता है कि अगर वो नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट करता है तो वो कौन सा डिसीजन उसके लिए अप्रोप्रिएट होगा, ठीक है। तो वो क्या कर लेगा, अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर लेगा। देखते हैं क्वेश्चन में क्या है। Rejecting the null hypothesis and accepting the accepting the substantive research hypothesis. क्या वो नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर लेगा और सब्सटैंटिव रिसर्च हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर लेगा, ठीक है। Rejecting the null hypothesis without taking any decision on the substantive research hypothesis, क्या वो रिजेक्ट कर देगा नल हाइपोथेसिस को बिना कोई डिसीजन लेके। Accepting the null hypothesis without taking any decision on the substantive research hypothesis, ठीक है। क्या वो नल हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर लेगा विदाउट कोई भी डिसीजन लिए, या accepting the null hypothesis and rejecting the substantive research hypothesis, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा कि वो rejecting the null hypothesis and accepting the substantive research hypothesis, तो वो नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर रहा है तो इसका मतलब क्या है, सब्सटैंटिव का मतलब क्या होगा कि वो अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस को क्या कर लेगा, एक्सेप्ट कर लेगा, ठीक है। नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर रहा है तो इसका मतलब क्या है, वो अल्टरनेटिव, अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस है उसको एक्सेप्ट कर लेगा, ठीक है। तो ये हमारे क्वेश्चन थे आज। हमारे जितने भी स्टेट्स के अंदर जो क्वेश्चन आए थे दिसंबर 2019 के अंदर वो खत्म होते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को, अ, शेयर, लाइक और सब्सक्राइब है वो जरूर कर देना। Thank you.